महिला सुरक्षा को सजग बनाने के लिए इंदौर पुलिस ने एक और नए प्रयोग की शुरुआत की है, जहां पुलिस अब 40 महिला कमांडो को मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग दे रही है। वहीं इंदौर पुलिस की ओर से महिला सुरक्षा को लेकर तैयार किया गया खास प्लान MP News के साथ साझा करते हुए IG हरिनारायणचारी मिश्र ने क्या कुछ कहा, जरा आप खुद ही सुनिए।
महिलाओं के खिलाफ हो रहे अत्याचारों की रोकथाम के लिए इंदौर पुलिस ने एक नए अभियान की शुरुआत की है। इस अभियान के तहत इंदौर पुलिस अब 40 ऐसी महिला कमांडोज को चिन्हित कर मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग दे रही है, जो कि समाज में जाकर लड़कियों को आत्म सुरक्षा का बोध करवाएंगी। इसी मसले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं इंदौर IG हरिनारायणचारी मिश्र जी। सर, किस विजन के साथ में आपने इस नए अभियान की शुरुआत की है और किस तरीके से इसको इम्प्लीमेंट करेंगे आप समाज में?
महिलाओं की सुरक्षा को लेकर के पुलिस शुरू से ही संवेदनशील है और लगातार इस तरह के प्रयास होते रहे हैं। अगर हम देखें तो पिछले दिनों इस कड़ी में देखा गया कि जब लॉकडाउन का दौर चल रहा था, उसके दौरान जगह-जगह कुछ रक्षा समिति के महिला सदस्यों ने काफ़ी सक्रिय भूमिका निभाई। इसलिए तय किया गया कि इन्हें बेहतर ढंग से प्रशिक्षित किया जाए और इस कड़ी में उन्हें कानून की बारीकियों के साथ-साथ उन्हें कोशिश की गई कि शारीरिक रूप से भी ज़्यादा चुस्त हों, ज़्यादा सक्षम हों, ज़्यादा मजबूत हों, ताकि किसी भी चुनौती का सामना कर सकें। इसको ध्यान में रखते हुए उन्हें प्रशिक्षण आयोजित किया गया, जो प्रशिक्षण दोनों तरीकों से था। उन्हें मानसिक रूप से ज़्यादा सक्षम और दक्ष बनाता था और साथ ही शारीरिक रूप से ज़्यादा वो ज़्यादा मजबूती से इन चुनौतियों का मुकाबला कर सकती थी। इस कड़ी में 40 ऐसे महिलाओं को प्रशिक्षित किया गया है, जो कि समय समय पर पुलिस की जो अभियान चलते हैं, मुख्य तौर पर उन क्षेत्रों में जहाँ से इस तरह की शिकायतें आती हैं, स्कूल कॉलेज हालांकि आने वाले दिनों में जब खुलेंगे वहाँ पर जब इस तरह के आ, कई बार शिकायतें प्राप्त होती हैं, उन जगहों पर पुलिस की जो पेट्रोलिंग टीमें जाती हैं, पुलिस की जो विशेष दस्ते इन जगहों पे पेट्रोलिंग करते हैं, उनके साथ साथ ये महिला दस्ते, ये जो महिला विशेष रूप से प्रशिक्षित जो सदस्य होंगी, उनके साथ एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगी और महिला सुरक्षा को और ज़्यादा सशक्त करने में अहम भूमिका इनकी रहेगी।
आ, सर, ये जो महिला कमांडोज हैं, इनको मार्शल ट्रेनिंग के साथ साथ में कानून की बारीकियां भी सिखाई जा रही हैं ताकि वे समाज में जाकर नाबालिग लड़कियों को कानून का ज्ञान करवा सके। किस तरीके से समाज में ये सुरक्षा का माहौल पैदा करेंगे?
उस किसी भी समाज की अगर सुरक्षा का आकलन करना हो तो हम दो उसके पैमाने हैं। एक तो वहाँ पे बुजुर्ग जो हैं किस हद तक अपने को सुरक्षित महसूस करते हैं, जो वरिष्ठ नागरिक है अपने को किस हद तक सुरक्षित महसूस करता है, और दूसरी महिलाएं और बच्चे किस हद तक महफूज हैं, सुरक्षित हैं। इन दोनों पैमानों पर पुलिस ने लगातार ध्यान रखा है। जहाँ तक बुजुर्गों के लिए आलंबन जैसी योजनाएं शुरू की गई हैं, मुख्य तौर पे तरह तरह बुजुर्गों के लिए अलग बुजुर्ग पंचायत के नाम से उनके लिए अलग अलग इस तरह के हेल्पलाइन के माध्यम से, आल, आलम्बन के माध्यम से, पुलिस काउंसलिंग के माध्यम से बुजुर्गों के लिए लगातार प्रयास करती रहती है। हम जानते हैं कि पिछले वर्षों में इनके लिए विशेष तौर की अपनी पहल से पुलिस ने कुछ मेडिकल योजनाएं भी चलाई, जिन्हें विशेष तौर पर इन्हें चिकित्सा की सुविधाएं दी दी जा रही थी। लेकिन इसके साथ साथ महिलाओं के लिए भी, बच्चों के लिए भी पुलिस ने इस तरह की योजनाएं शुरू की हैं और इस कड़ी में इस तरह के प्रयास हुए हैं, जैसे कि इन महिलाओं के आने से मुख्य तौर पे एक किसी भी महिला का इस तरह से सशक्त होना, इस तरह से बौद्धिक रूप से उसका और बेहतर होना, कानून की बारीकियों का ज्ञान होना, तमाम कानून की तकनीकी पहलुओं की जानकारी रखना और साथ ही साथ शारीरिक रूप से सक्षम होना, एक पूरी तरह से स्वस्थ रहना, फिट रहना और इसके कारण उनमें आत्मविश्वास का बढ़ना, इन सारी चीज़ों को देखते हुए पुलिस ने इस तरह की पहल शुरू की है, जिसका एक सर्वांगीण फायदा हुआ है और एक सकारात्मक संदेश गया है।
सर, आमतौर पर इंदौर में ऐसी कई गरीब बस्तियां हैं जहां पर कि नाबालिग लड़कियां पढ़ी लिखी नहीं होती हैं। ऐसे में ये जो महिला कमांडोज़ हैं ये गरीब बस्तियों में भी जाएंगी और वहां पर भी जो नाबालिग लड़कियां हैं उनको आत्म सुरक्षा का ज्ञान देंगी। किस तरीके से ये इम्प्लीमेंट होगा और इससे क्या फ़र्क आएगा समाज में?
इससे उन जिस क्षेत्र में महिलाएं रहती हैं उनका एक संपर्क है उस क्षेत्र के लोगों के बीच में, तो जब एक वहाँ की एक महिला निकल कर एक गली से और इस तरीके से उन्हीं परिस्थितियों में, उसी तरह की स्थितियों में एक बेहतर ढंग से सक्षम होकर के उभरती है, तो बाकी अपने आसपास के हम उम्र और अपने आसपास के बच्चियों के लिए वो एक प्रेरणा का रूप ले लेती है। और इस कड़ी में उनको इसके लिए तैयार किया जा रहा है कि वो अपने आसपास के परिवेश को सशक्त करें, अपने महिलाओं बच्चों को और बेहतर ढंग से ट्रेंड करें, उन्हें उस कड़ी में जोड़ें, ताकि हमारे यहाँ जो महिलाओं को और बच्चों की सुरक्षा को लेकर के जो अभियान है और ज़्यादा सशक्त हो।
सर, कम्युनिटी पुलिसिंग पर कितना जोर दिया जाना चाहिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जो जनता और इंदौर पुलिस के बीच में गैप है वो कहीं ना कहीं बढ़ता जा रहा है, तो कम्युनिटी पुलिसिंग से ये जो गैप है ये कम हो सकेगा?
अगर सबसे बेहतर ढंग से अगर कहीं रक्षा समिति का बेहतर अगर उपयोग हुआ है तो इंदौर में हुआ है। और पुलिस ने अपनी एक सामाजिक जिम्मेदारी के तौर पर भी इन चीज़ों को, इन जिम्मेदारियों को लिया है। आपने देखा होगा कि अभी कोरोना के दौर में कई सौ ऐसे बुजुर्ग जो कि घरों में अकेले थे, अपने बच्चों से दूर थे, कई ऐसे थे जो आर्थिक रूप से सक्षम थे लेकिन बच्चे दूर थे और इस पिछले दो महीने जो चुनौती की घड़ी आई उसमें वो बिल्कुल अकेले पड़ गए थे। ऐसे कड़ी में, ऐसे घड़ी में पुलिस ने सुरक्षा की कड़ी को मजबूत किया, उन तक पहुंची, उन तक उनको मदद की, उनको हॉस्पिटल तक पहुंचाया। इससे लोगों के बीच में पुलिस को लेकर के एक विश्वास बना, बढ़ा। और उसी कड़ी में रक्षा समिति के हमारे जो सदस्य हैं इनकी भी महत्वपूर्ण भूमिका रही। इन्होंने सूचनाएं दी, उन सूचनाओं की संकट की घड़ी में जब कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जिसका कोई ना कोई परिजन इस समस्या से न जूझ रहा हो, लेकिन उस कड़ी में भी उन्होंने वक्त निकाला, उन्होंने उसके लिए एक जिजीविषा जुटाई, एक हिम्मत जुटाई और बिल्कुल निस्वार्थ भाव से उन्होंने आगे बढ़ करके ऐसे ज़रूरतमंदों की, हमारे बुजुर्गों की आगे बढ़ करके मदद की। तो यहाँ पर रक्षा समिति जो है मुख्यतः नागरिकों के बीच से उभरी हुई एक संस्था है। पुलिस जिसको एक एक रूप दे रही है, पुलिस उसको लगातार एक नेतृत्व दे रही है और उसके कारण, उस मजबूती के कारण पुलिस की इस तरह की जो गतिविधियां हैं, मुख्य तौर पे इस तरह के जो लगातार योजना है वो सफल होते रहे हैं और पुलिस और जनता के बीच में जो संवाद है, लगातार एक विश्वास है, वो लगातार बढ़ा है।
जी हाँ, निश्चित तौर पे तो ये थे इंदौर IG हरिनारायणचारी मिश्र जी, जिनका साफ तौर पर मानना है कि कम्युनिटी पुलिसिंग पर जोर दिया जाना चाहिए ताकि जनता और पुलिस के बीच में जो गैप है वो कम किया जा सके और जनता जो है वो निर्भीक माहौल में जी सके। कैमरा पर्सन अरुण यादव के साथ युवराज सिंह पराउत की रिपोर्ट, MP News इंदौर।